वेल्कम बाक टो टीजी दोस्तों ओनलाइन टेक ग्यान अगर आपने आप तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन को दबाना ना बोले अगर आपको देखने के बाद जो है आपको एक ऐसा तरीका मिल जाएगा जिससे आप हैवी से हवी अप्लिकेशन लाइक पावर डिरेक्ट फोटोशॉप वगरे ऐसे अप्लिकेशन जिसका सिस्टम रिक्वार्मेंट जो है काफी ज्यादा होता है दोस्तों ऐसे अप्लिकेश को अपने सिस्टम में यूज करने के लिए आपको ज्यादे से ज्यादा राम और अच्छे कॉन्फिगरेशन वाले हाडवार सिस्टम की जर्वत होती है दोस्तों जैसे आप देख सकते हो मुझे अगर फिल्मोरा नाइन अगर मेरे सिस्टम में इंस्टॉल करना और अच्छ जो है एडिट कर पाऊंगा अगर आपके पास जो है सिस्टम रिक्वार्मेंट जो है उससा पीछे नहीं है फॉर एक्जामपल मेरे सिस्टम में आप देखोगे तो मेरे पास आई-पाइप प्रसेसर तो है बट जो राम है उस सिर्फ और सिर्फ चार्जी भी है तो यह जो ह जो है मेरे पास एक ऐसा बेस्ट सॉलूशन है जिससे आप अपने पेंड्राइब जो यूस्बी फ्लाइच ट्राइब होता है जो पेंड्राइब होता है उसे आप एस राम यूटिलाइज करके जो आपका जो भी रिक्वार्मेंट है आप उसे फुलफिल कर सकते हो और आप उसे फ्रीली आप यूस कर पाऊगे मुझे इस स्टेप को करने के लिए या फिर मुझे एस पेंड्राइब को आज राम यूटिलाइज करने के लिए मुझे कोई थर्ट पर्टी एप्लिकेशन का रिक्वार्मेंट नहीं विंडूज में जो है वो प्री इंड विल्ट दोस्तों मैं काफी समय से यूज कर रहा हूं और इसमें कोई भी प्रॉब्लम्स नहीं आता है और मेरा सिस्क्रम जो है बहुत ही अच्छा स्मूथ तरीकी से चलता है आपके पेंडराइब को आप यूज करने के लिए आपको करना बस इतना है आपका जो पेंडराइब है उ जैसे मैं राइट क्लिक करता हूं तो मुझे नीचे आना है एकदम नीचे आप देख सकते हो जहां पर लेका है प्रॉपरटीज में क्लिक करना है जैसे मैं प्रॉपरटीज में क्लिक करता हूं तो मुझे तो पूरे सारे पेंडराइब की मेरे जो डीटियल से जैसे की जितना फी सपेस है क्या है सारे के इंफोमेशन मुझे जो है उसमें मुझे क्लिक करना है जैसे मैं उसमें क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो इसमें सब कुछ जो है एकदम क्लियर तरीके से मेंशन किया हुआ है इसे आप step by step पढ़के आप easily समद सकते हो आप देख सकते हो यहां पर clearly mention किया हुआ है कि आप अपने pen drive को जो है as a ram use करके आपका system का performance जो है उसे बुस्ट कर सकते हो आपके पास यहां पर तीम options available मिल जाते हैं दोस्तों पहला जो option है do not use this device का मतलब है आप इस device को use नहीं करना चाते हो कि ready boost के लिए दूसरा जो option है dedicate this device to ready boost मुझे यह डिवाइस जो है यूज डिवाइस जो अभी फिलाल के लिए मुझे यूज करना है तो यूज डिवाइस में मैं जो है क्लिक कर लेता हूं उसमें बेस्ट चीज यह है दोस्तों यह अगर मैं कोई भी pen drive अगर मैं जो है space already इसने ले लिया है इससे ज्यादा में बढ़ा नहीं पाऊंगा बट मुझे अगर कम करना है तो मैं कम easily कर पाऊंगा इसे तो अपने requirement के साब से इसे set कर लीजिए और पस apply में क्लिक कर लीजिए जैसे आप apply में क्लिक करते हो दोस्तों आपका जो है RAM जो है वो बूस्त हो चुका है आपका राम जो है अपग्रेड हो चुका है आगर आपका 4GB है तो यहाँ पर देख सकते हो मेरे case में 4GB राम ता अभी जो है मेरा 8GB RAM हो चुका है और मैं इसे इससे जो है Photoshop या पर फिल्मोरा जो है easily use कर पाऊंगा बट अभी देख सकते हो इसमें जो है system ने है 4GB जो है reserve कर लिया है यानि कि मैं वो 4GB अभी यूज नहीं कर पाऊंगा बट इसके अलावा जो remaining इसके पाऊंगा जाते हैं फिल्मोरा और ओपन करके चेक करते हैं इसका performance कैसे है जैसे कि आप देख सकते हो मैंने फिल्मोरा ओपन किया है फिल्मोरा जो है बहुत ही पाऊंगा है जो में पेंड़ाय यूज नहीं करता हूं उस समय में यह बहुत ही लैक करता है जो उपन होने में और यूज करने में बहुत ही स्टक हो को चलता है यहीं है अभी में आपर एक कंधा करने के लिए अगर स्केटि करने के लिए में कोई भी डाउट्स या क्वेश्टन्स है तो आप प्लीस मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना मैं उसको मैं 100% ट्राइब करूंगा कि मैं आपके सवालों का जवाब दे पाऊं और कोई भी जो है प्रॉब्लम्स जो आपको हो रहा है मैं उसे सॉल करने की क किया हो तो प्लीस इस वीडियो को लाइक कीजिए और राइट गाइस से या नेक्स वीडियो